Okay fine, so will start with the topic. इसमें हमने बताया था, कल मैंने आपको जब करवाया था तो मैंने बताया था SHE जो है वो क्या होता है, जिसमें ऑक्सीडेशन रिडक्शन दोनों इकट्ठे होती हैं। यानी कि इस केस में it can undergo oxidation as well as reduction. यानी कि जो H2 है वो जब ऑक्सीडाइज होगा तो it will form 2H positive plus 2 electron, और जब ये रिड्यूस होगा तो it will form H2। तो ये ऑक्सीडाइज भी हो सकता है और ये रिड्यूस भी हो सकता है। यानी कि जब ये ऑक्सीडाइज हो रहा है then it will act as anode, ठीक है फाइन, और जब ये रिड्यूस होगा तो ये एक्ट करेगा क्या, कैथोड, ठीक है फाइन। अब SHE को हमने कुछ कंडीशंस रखी हैं, जो SHE का स्टैंडर्ड ELECTRODE POTENTIAL है, ध्यान से समझना है, इसको मैं यूज करता हूँ। हाँ, यहाँ पे SHE का जो स्टैंडर्ड, मैंने बोला हाइड्रोजन जो है that can undergo oxidation to form 2H positive and 2 electrons, और इसी तरह it can undergo reduction to form H2। अगर ये फॉरवर्ड रिएक्शन है तो इसका मतलब ये एनोड बिहेव कर रहा है, और ये बैकवर्ड रिएक्शन है then it is behaving as cathode. SHE की टेंडेंसी है it can act as anode as well as cathode, it can act as anode as well as cathode, दोनों वे में किसी फॉर्म में एग्जिस्ट कर सकता है, एनोड भी एक्ट कर सकता है, कैथोड भी एग्जिस्ट कर सकता है। SHE की दूसरी चीज है, किसी का भी ELECTRODE POTENTIAL हम लिखते हैं रिडक्शन पोटेंशियल की टर्म। आईयूपीएसी ने दो चीजें बताई, आईयूपीएसी ने दो चीजों को रिकमेंड किया है जो हमें फॉलो करनी पड़ेगी एट एनी कॉस्ट। सबसे पहली चीज, ELECTRODE POTENTIAL को रिडक्शन पोटेंशियल की फॉर्म में लिखेंगे। जैसे हाइड्रोजन है तो हाइड्रोजन जो है वो two H positive electron gain, two H positive electron gain करके एच टू बनाता है। तो इसको हमने ऐसे लिख दिया, पहले आयन लिख दिया फिर हाइड्रोजन लिख दिया, पहले आयन लिख दिया फिर हाइड्रोजन और प्लेटिनम की इलेक्ट्रोड। तो इसको बोलते हैं स्टैंडर्ड ELECTRODE POTENTIAL, जो कि रिडक्शन पोटेंशियल है। यानी कि समझो इस चीज को, आईयूपीएसी ने बोला कि आप यार ऑक्सीडेशन पोटेंशियल यूज करो, रिडक्शन पोटेंशियल यूज करो, बड़ी कंफ्यूजन सी हो रही है कि हम इसमें क्या करें। आप कभी बोल रहे हो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, कभी रिडक्शन पोटेंशियल, कंफ्यूजन बहुत हो रही है। ठीक है, ऑक्सीडेशन का पोटेंशियल का मतलब ज्यादा होना, ऑक्सीडाइज होना, रिडक्शन पोटेंशियल का ज्यादा होना, रिड्यूस होना, ये क्लियर है, हमें क्लियर होगी बात। लेकिन बड़ा कंफ्यूजन सा हो रहा है, उसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल ज्यादा है, उसका रिडक्शन पोटेंशियल कम है। तो उन्होंने बोला इसको एक काम करो, खत्म करो, आप जब भी ELECTRODE POTENTIAL यूज करोगे आपने एक ही टर्म यूज करनी है, and that is reduction potential. यानी कि जहाँ कहीं पे भी ELECTRODE POTENTIAL लिखा होगा यानी कि वो रिडक्शन पोटेंशियल है। यानी कि अगर रिडक्शन पोटेंशियल ज्यादा है तो ऑक्सीडेशन कम होगी, अगर रिडक्शन पोटेंशियल ज्यादा है तो ऑक्सीडेशन कम होगी, रिडक्शन ज्यादा होगी। अगर रिडक्शन पोटेंशियल ज्यादा है तो रिडक्शन ज्यादा होगी, ऑक्सीडेशन कम हो जाएगी। अगर रिडक्शन पोटेंशियल कम है तो ऑक्सीडेशन ज्यादा होगी, रिडक्शन कम हो जाएगी। ठीक है फाइन। तो it is all ELECTRODE POTENTIAL ज्यादा यानी कि रिडक्शन पोटेंशियल ज्यादा, यानी कि ऑक्सीडेशन पोटेंशियल कम, ELECTRODE POTENTIAL कम यानी कि रिडक्शन पोटेंशियल कम, यानी कि ऑक्सीडेशन पोटेंशियल ज्यादा। तो इन्होंने बोला इस सारी टर्म्स को, कंफ्यूजन को खत्म करो, आप सीधे एक ही टर्म यूज करो and that is ELECTRODE POTENTIAL, यानी कि रिडक्शन पोटेंशियल। जो भी ELECTRODE POTENTIAL होगा that is always a reduction potential, हमेशा। ठीक है फाइन। और दूसरी चीज बोली standard ELECTRODE POTENTIAL of hydrogen that is always zero, हमने उसको जीरो मान लिया। अब जीरो मानने का मतलब ये नहीं कि इसका ELECTRODE POTENTIAL होता ही नहीं है, जीरो मानने का मतलब इसका ELECTRODE POTENTIAL होता है लेकिन उसकी वैल्यू को हमने जीरो असाइन किया है। मैंने हमने जीरो मान लिया, zero doesn't mean nil, zero mean some value which is zero. और इसके हिसाब से हम बोल सकते हैं जब सम वैल्यू जीरो है, किसी का ELECTRODE POTENTIAL ज्यादा होगा तो जीरो से ऊपर हो जाएगा, किसी का ELECTRODE POTENTIAL कम होगा तो जीरो से नीचे हो जाएगा। ELECTRODE POTENTIAL ज्यादा तो जीरो से ऊपर पॉजिटिव वैल्यू, ELECTRODE POTENTIAL कम तो जीरो से नीचे नेगेटिव वैल्यू। तो ये स्टैंडर्ड ले लिया कि ये स्टैंडर्ड है भैया, इसके हिसाब से किसका रिडक्शन पोटेंशियल ज्यादा है वो अब रिड्यूस होगा, जिसका कम है वो ऑक्सीडाइज होगा। बस सीधी सी बात है, ये बोल रहा है। So that is how standard ELECTRODE POTENTIAL of hydrogen was given and that is taken as zero. Fine, कोई डाउट है तो पूछ सकते हो, नहीं तो मैं इसके बारे में लिखवा रहा हूं आपको। Any doubt from your, I hope लिख लिया होगा सबने। अब SHE यूज कैसे करते हैं, फिर हम यहाँ पे आ जाते हैं दोबारा से, इसको समझते हैं, इससे हमें SHE का रोल समझ आएगा। ठीक है फाइन। तो ये है हमारे पास SHE, ठीक है fine, this is we are having SHE, okay fine. ये SHE है, हम क्या करते हैं इसमें से किसी एक को हटा देते हैं। ठीक है फाइन, let us suppose इसको हटा दिया और इसको रिप्लेस कर दिया SHE से। समझ आ गई मेरी बात? इसको हटा दिया और इसको रिप्लेस कर दिया SHE से। ठीक है फाइन। जैसे कि अब मैं इसको क्या करूं, इसको हटा देता हूं और इसकी जगह ब्लैंक कर देता हूं, ये, ये हट गया यहां से, इसकी जगह मैंने क्या कर दिया, SHE लगा दिया। मतलब यहाँ पे अब ये हट गया, इसकी जगह हमारे पास आ गया SHE। ठीक है fine. Now we are having SHE over here, this is SHE, यानी कि इसको यहाँ पे हमने शिफ्ट कर दिया। ठीक है फाइन। और यहाँ पे दो तीन चेंजेस और की, एक हमने लगा दिया यहाँ पे वोल्ट मीटर और एक हमने लगा दिया गैल्वेनोमीटर। गैल्वेनोमीटर हमें डायरेक्शन ऑफ करंट बताएगा कि किस डायरेक्शन में इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहे हैं। वोल्ट मीटर वोल्टेज बताएगा। ठीक है, वोल्ट मीटर क्या बताएगा, वोल्टेज। ये समझ गए, SHE को इसकी जगह, कॉपर की जगह हमने इसमें SHE रख दिया, ये किया हमने काम। तो SHE रखा तो उससे हमें पता चला कि जो इलेक्ट्रॉन्स है वो इसी डायरेक्शन में फ्लो कर रहे हैं और जो पोटेंशियल डिफरेंस आ रहा है वो 0.76 वोल्ट आ रहा है।
फिर से समझना, हमने इसमें से एक कंटेनर को रिप्लेस कर दिया, कॉपर को कॉपर सल्फेट में जो डिप था कंटेनर उसको हटा दिया, उसकी बजाय उसमें SHE लगा दिया। उसके बाद हमने वोल्ट मीटर और गैल्वेनोमीटर लगा दिए। गैल्वेनोमीटर डायरेक्शन ऑफ करंट बताएगा, वोल्ट मीटर हमें बताएगा कि कितनी वोल्टेज आ रही है। ठीक है, फाइन। तो ये तो असेंबली में काम करना था, वो हमने कर दिया। अब इसके बाद क्या है, इसके बाद जब हमने ये काम किया तो उससे हमें एक चीज पता चली कि जो इस केस में इलेक्ट्रॉन्स हैं, इलेक्ट्रॉन्स का जो फ्लो है that is from zinc towards SHE। ठीक है, फाइन। इससे क्या पता चला, जिंक से SHE जा रहा है, यानी कि जिंक जो है that is acting as anode and SHE is acting as a cathode. यहां से ये पता चला क्योंकि जिंक इलेक्ट्रॉन लॉस कर रहा है तभी तो इलेक्ट्रॉन जिंक से SHE की तरफ जा रहे हैं, तो जिंक एनोड है और SHE cathode है। पहली चीज ये पता चली। दूसरी चीज पता चली हमें E naught cell. E naught cell is the potential difference between the cell या ईएमएफ ऑफ सेल। ठीक है, फाइन, कुछ भी बोल सकते हैं। ईएमएफ यानी कि electromotive force, standard EMF of cell, standard EMF, और EMF is electromotive force of cell. ठीक है, फाइन, मैं नीचे लिख रहा हूं ईएमएफ क्या होता है, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। इसको कई टर्म्स यूज करते हैं, कई जगह इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स यूज करते हैं, कई जगह पोटेंशियल डिफरेंस यूज कर लेते हैं, कई जगह कुछ, कुछ भी टर्म्स, दो तीन टर्म्स यूज और न्यूमेरिकल्स में आपको क्लियर होती जाएगी। तो ई not cell जो होता है, ये फॉर्मूला है, ये आईयूपीएसी की तरफ से फॉर्मूला दिया है, E naught cathode minus E naught anode. This is a formula which is given for calculation of standard electrode potential of cell, which is E naught cathode minus E naught anode. ठीक है, फाइन। तो यहां से पता चला ई not cell, experiment से पता चला 0.76। ई not cell क्या है, 0.76, ये हमने जो वोल्ट मीटर की रीडिंग ने बताया 0.76। कैथोड इस केस में क्या है बेटा, कैथोड इस केस में SHE है, मैं सीधे SHE लिख रहा हूं, E naught SHE minus anode क्या है, जिंक, तो zinc 2 positive slash zinc. लिखना ऐसे है, चाहे ऑक्सीडाइज हो रही है जिंक, लेकिन लिखा आप रहे हैं क्योंकि ये रिडक्शन पोटेंशियल है, मतलब चाहे वो चीज ऑक्सीडाइज हो रही है चाहे रिड्यूस हो रही है, आपको स्टैंडर्ड ELECTRODE POTENTIAL या ELECTRODE POTENTIAL हमेशा रिडक्शन की टर्म में लिखना है, यानी कि Z N two positive slash zinc यही लिखना है, आपने इसको चेंज नहीं करना है। ठीक है, fine, it is always as it is. तो यहां से हमें पता चला ई not SHE क्या होता है, जीरो, तो हम बोल सकते हैं 0.76 equal to zero minus E naught Z N two positive slash zinc, यानी कि स्टैंडर्ड ELECTRODE POTENTIAL जिंक का कितना आ जाएगा, Z N two positive slash zinc कितना आ जाएगा, minus zero point seven six volt. ठीक है, फाइन। इसी तरह बाद में क्या किया हमने, कॉपर की अब जिंक को रिप्लेस कर दिया SHE से, जिंक को रिप्लेस कर दिया SHE को, मतलब SHE ने जिंक को जाके हटा दिया और कॉपर को वैसे रहा। उसके बाद हमने कॉपर का ELECTRODE POTENTIAL कैलकुलेट किया, that came out to be E naught cell, copper का आ गया 0.34 वोल्ट। ऐसे करते करते हमने डिफरेंट मेटल हटाते गए, SHE से कनेक्ट करते गए, मेटल हटाते गए, SHE से कनेक्ट करते गए, करते गए, करते गए, सारे मेटल्स का स्टैंडर्ड ELECTRODE POTENTIAL कैलकुलेट कर लिया। और जब सारे मेटल्स का स्टैंडर्ड ELECTRODE POTENTIAL कैलकुलेट कर लिया, उसको हमने सीरीज में अरेंज किया। और वो जो सीरीज आती है जिसमें हमने electrode potential of standard electrode potential of various electrode arrange किए हैं, that is called electrochemical series. उसको बोलते हैं इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज, जिसमें इंक्रीजिंग या decreasing order of standard electrode potential लिखा जाता है। इसको ईएमएफ सीरीज भी बोलते हैं। इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज बोल दो या ईएमएफ सीरीज बोल दो, कुछ भी बोल लो, it is one and the same thing. ठीक है, फाइन। जैसे कुछ मेटल्स हैं जिनका स्टैंडर्ड ELECTRODE POTENTIAL मैं बता देता हूँ, जैसे मैग्नीशियम है E naught M G two positive slash M magnesium, इसका होता है minus two point three seven volt. फिर इसी तरह आयरन का कर लेते हैं, आयरन का F E two positive slash F E, ये आपको पेपर में दिया जाएगा, आपने याद नहीं करना इसको। माइनस जीरो पॉइंट जिंक लेना पड़ेगा, चलो minus zero point four four volt, और बीच में यहीं पे मैंने लिख देना E naught Z N two positive slash zinc equal to minus zero point seven six. और ई not SHE का अभी बताया आपने, मैंने बताया जीरो होता है। इसी तरह सिल्वर का कॉपर का ELECTRODE POTENTIAL आपने कैलकुलेट किया, अभी बताया मैंने उसका 0.34। और इसी तरह स्टैंडर्ड ELECTRODE POTENTIAL सिल्वर का भी आता है, सिल्वर का आता है 0.80। तो वैसे ये याद करने की कोई जरूरत नहीं है, सारे के सारे it is already given, ये सब आपको दिया होगा। ठीक है, फाइन। तो ये हमारे पास जो सीरीज बनी इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज है, जिसमें ELECTRODE POTENTIAL को increasing order of their electrode potential arrange किया, this is called electrochemical series. और अब इसके बाद हमने इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज की एप्लीकेशंस करनी है। कोई डाउट है you can ask. First and the most important application of electrochemical series, that is prediction of spontaneity of given cell. ठीक है, फाइन, वेरी इंपॉर्टेंट, एक एक चीज इंपॉर्टेंट है, बहुत काम आने वाली है, एप्लीकेशन बेस्ड है, ध्यान नहीं हुआ तो ये समझ नहीं आएगी। तो prediction of spontaneity of cell की बात अगर हम करते हैं तो बोलते हैं वो सेल रिएक्शन स्पॉन्टेनियस होगा जिसमें जो ई not cell है that is positive. ठीक है, फाइन। अगर वो ई not cell zero आता है या नेगेटिव आता है तो सेल रिएक्शन नॉन स्पॉन्टेनियस है, that is non spontaneous. अगर पॉजिटिव आता है तो क्या है ये स्पॉन्टेनियस, नॉन पॉजिटिव आता है तो नॉन स्पॉन्टेनियस, जीरो आता है या नेगेटिव आता है नॉन स्पॉन्टेनियस। स्पॉन्टेनियस वो प्रोसेसेस होते हैं जो पॉसिबल है, जो हो सकते हो, जो फिजिबल है। फिजिबल यानी कि जो पॉसिबल है, जैसे अगर चेयर से बंदा नीचे छलांग मारे तो वो पॉसिबल है, कुछ नहीं होगा उसको। चेयर से छलांग मारे बंदा कोई भी चेयर से जंप मार के नीचे आए तो कुछ, लेकिन अगर दसवें फ्लोर से जंप मारते हो तो आप सोचते हो कि कुछ नहीं होगा, बोलना गलत है। अगर सीधे सीमेंट पे गिरता है तो it means खत्म है काम। सो नॉन स्पॉन्टेनियस है वो, it is not spontaneous, possible ही नहीं है कि वो बच जाए, ठीक है फाइन, उसको प्रॉब्लम पड़नी पड़नी है। तो फिजिबल मतलब जो पॉसिबल हो, नॉन फिजिबल जो पॉसिबल ना हो। तो स्पॉन्टेनियस मतलब हाँ हो सकता है, नॉन स्पॉन्टेनियस यानी कि नहीं हो सकता है। तो अगर आपके पास ई not cell जो है पॉजिटिव आ रही है, that means कि cell reaction is spontaneous. Okay fine, so इसको मैं लिखवा, लिखवा देता हूँ, लिख लो इसके बारे में। For a cell reaction to be spontaneous, for a cell reaction to be spontaneous, comma, E naught cell should be positive, should be positive, comma, if E naught cell is 0 or negative, comma, cell reaction is non-spontaneous. Cell reaction is non-spontaneous. Full stop. देख लो बेटा इसको। ओके फाइन, इसमें से कौन कौन से स्पॉन्टेनियस हैं, कौन कौन से नॉन स्पॉन्टेनियस हैं। This is spontaneous, ठीक है फाइन। जो नहीं समझ आएगा मेरे से पूछ लेना। This is spontaneous, this is non spontaneous, this is spontaneous, this is spontaneous and this one is non spontaneous. ठीक है fine. Any doubt you can ask.